नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी द्वारा किए गए भर्तियों में नए बदलाव के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी जॉब से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब करें। तो आइए दोस्तों, हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। जाति प्रमाण पत्र जमा न करने पर सामान्य श्रेणी में मान्य होंगे एससी व बीसी अभ्यर्थी। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग एसएससी ने भर्ती नियमों में बदलाव किया है। अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी जाति प्रमाण पत्र जमा करना करने पर सामान्य श्रेणी में मान्य होंगे। अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जनरल के अंदर ही आ जाएंगे। अतिरिक्त अंकों के लिए दावा करने वाले अभ्यर्थी अगर दस्तावेज जांच के समय पिता की मौत का प्रमाण पत्र जमा नहीं करा पाएंगे तो उनका आवेदन भी उसी श्रेणी से हटा दिया जाएगा। इसी प्रकार विधवा महिला को भी छूट दी गई है। अगर फॉर्म भरने की अंतिम तिथि तक कोई महिला विधवा होती है और वह विधवा होने पर प्रमाण पत्र अपलोड नहीं कर पाती है तो दस्तावेज जांच के समान प्रमाण पत्र दिखा सकती है। अभ्यर्थियों के सामने आ रही हैं समस्याओं को देखते हुए आयोग ने वह सुविधा फैसले लिए हैं। भविष्य में सभी भर्तियों में यह लागू होंगी। इतना ही नहीं, आयोग ने एक वेबसाइट नंबर जारी करने का फैसला लिया है। इस पर आने वाली शिकायतों का जवाब 24 घंटे में दिया जाएगा। मामले से संबंधित जांच में भेजकर संभव तरीके से समाधान किया जाएगा। तो दोस्तों, एक वेबसाइट लॉन्च की है हरियाणा सरकार ने, जहां पर आप अपनी सारी क्वेरीज रख सकते हैं और आपको उनका जो सॉल्यूशन है वो आपको 24 घंटे के अंदर आपके पास मिल जाया करेगा, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी खबर है। और मेरे ख्याल से सबसे पहले अगर ये वेबसाइट जैसे ही स्टार्ट होती है तो आप यहाँ पर यही चीज़ डालें कि एसएससी कांस्टेबल का रिज़ल्ट कब आ रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही किसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद दोस्तों।